हेलो एविवन मैं नहीं लंतिवारी आप सभी का मैगनेट बिंस में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मैगनेट बिंस एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेके 12 क्लास तक के सारे वीडियो बिल्कुल फ्री एविलिबल करवाय जाते हैं और साथ-साथ में आपकी परिक्षाओं की तैयारी का भी ध्यान रखकर ऐसे ही वीडियो बनाय जाते हैं जो आप तक पहुंचे और बो भी बिल्कुल फ्री में यहाँ पर कोई आपके ऐसा नहीं है कि हम एक्जाम्स की तैयारी करवा रहे हैं तो उसके लिए कुछ अलग चार्ज किया जाए ऐसा कुछ भी नहीं होता है बच्चों को सारी यह चीज़ें आपको फ्री एविलिबल करवाय जाती हैं अब जैसा कि आज हम पढ़ने वाले हैं कच्छा दस्वी संस्कृत का एक बहुती महत पूर्ण अपना टॉपिक और इसका हम करेंगे आज वन शोट रिवीजन में कतम अनुछेद लेखन करेंगे और अनुछेद लेखन में भी हम कम से कम आठ से दस टॉपिक को एक ही वीडियो में आज बनाने वाले हैं जिसमें कि जैसा कि आपको पता है कि आपकी जो अनुचेद लेखन है वो अभ्यासवान भव का भी आपके स्लेबस में लिखा हुआ है ये स्लेबस में कहा है कि अभ्यासवान भव में से ही ये सारी चीज़ें आ सकती हैं पत्र हुआ अनुचेद हुआ तो वैसे अनुचित लिखना देखें हमने आपको सिखा दिया बहुत तरह से बताया कि हमें कैसे कैसे अनुचित को लिखना चाहिए होता क्या है अनुचित का और निबंद दोनों ही चीज़ें अलग होती है बच्चे सोचते हैं वो एक ही बात है लिकने ऐसा नहीं है इसको हम अलग बनाते हैं लेकर संस्क्रित में जो अनुचित होता है चाहिए हिंदी होई आपना branôm जो होता है व क्या होता है कम शब्दों में उस जो हमारा विशय है कोई भी एक आपको तॉकिक दे दिया गा कोई बी आप जो विषय दे दिया जाएगा उस पर और आपको कम शब्दों में उस पूरे के बारे में लिख देना है कम शब्दों में और कक्षा दस्वी का पार्टिकरम ऐसा है कि उसमें पांच वाकी ही लिखने के लिए आते हैं लेकिन अब आप कोगे फांच वाकी आते हैं तो आप 7-8 क्यों बता देते हूं इसलिए कि कम से कम पांच तो याद रही जाएंगे जब हम 6-7 आपको समझाएंगे तो कहीं न कहीं वो दिमाग में रहेंगे किस प्रकार के करने हैं तो पांच शे वीडियो हम पहले से ही आप लोगों के लिए हमने बना रखे हैं लेकिन आज इस वीडियो में हम अभ्यासवान भव जो आपकी किताब है उसके हमें दस टॉपिक उठाए हैं और उनके अनुछेद लेकर हम आपको करवा देंगे ठीक है तो चलते हैं अपन पहल देख लेते हैं हमारा जो पहला टॉपिक उसमें दिया हुआ है पहला विशय दिया हुआ है जन्तु शाला अब जन्तु का अर्थ ही समझ लेते हैं कि यानि जन्तु का अर्थ क्या होता है प्रानी कौन से हमारे जीव जन्तु होते हैं यानि कि जानवर ठीक है अब शाला या है जहाँ पर उन को उनकी वातावरन का अनकूल उस जगह पर रखा जाता हैius को हम क्या कहते हैं चिडिया घर क्या करें है जानवर जाधा रहते हैं उस चिडिया घर में जिसको हम जू भी कहते हैं बोलते हैं तो जन्तु शाला अब यह आपका टॉपिक आपकी किताब में है तो उसको अपन समझ लेते हैं कि क्या हमें इसके बारे में बताना है तो कहेंगे जन्तु नाम शाला जन्तु शाला इतिक स्थ्य पत्तियतिंद अब नियसल थे Sounds के बारे में अगर हो यह वाले इशार glow मौतित तो हम स्वेयं अगर बाना लाइनोगतें तो हम क्या करतें तो हम किस प्रकार से अनुंशिद लिखते कंकि हमें लिखना भी सीखना है कि हो सकता है कि अभ्यासवान भव मैंसे ना दे कि कोई अलग से ही आपका टॉपिक उठा के दे दिया जाए फिर क्या करेंगे तो हमें तरीका आना चाहिए हम हमीशा कहते हैं कि हम तरीके को सीखें ना कि हम उन चीजों को रटें ठीक है तो और जानवरों के रहने के स्थान को चिडियागर कहते हैं ऐसा ही कहेंगे तो आप क्या कहेंगे यहाँ पे जैसे आप हिन्दी में पहले लिखे देखिए आपने जैसे लिखा जानवरों के रहने के स्थान को क्या कहते हैं? चिडिया घर कहते हैं चीक है? तो अब हम कहेंगे जानवरों के अब जानवर एक नहीं है बहुत सारे एक ही तो रहता नहीं जडिया घर में बहुत सारे रहते हैं तो जानवरों को क्या कहेंगे? जन्तु अब इसमें हमें क्या करना है? काकी के का अर्थ निकालना है तो हमें सश्थी विभक्ती लगानी पड़ीगी क्या लगानी पड़े कि सश्ठी विवक्ति सश्ठी विवक्ति का बहुएचन क्या बनता है एक बचन बनता तो हम क्या लगाते हैं भई ये हैं हमारा उकारांत। छुटी व کی मात्रा तो अपे हम क्या कहतेंगे में जंतो हो जंतो Czy लगेरे कंगे न 01 जानवर है कि यहां बहु हम यहाँ पर क्या लगा देगे नाम अगर यहाँ र जैसा कुछ होता र या शटकोन वाला शाह होता तो तो हम क्या कर देटे दिश कंदर करarna नहीं है लिगन यहाँ पर हमारे पास र नहीं यह तो हमारे पास सिंपल ना लगा कर दो हम नाम रहने के साथ में का की के का अर्थ लगाना है तो कहेंगे रहने के स्थान को क्या का जाता है शाला रहने के स्थान को पढ़ने के स्थान को शाला हर चीज के किसी भी इखटी शाला शब्द का अर्थ क्या होता है शाला का अर्थ यह होता है कि भई अगर हम विद्यालय कहते हैं पाठ शाला उसको क्यों पढ़ने की वहां पर पढ़ने के लिए सब एकत्रित होते हैं तो ऐसा इस्थान जहां पर कोई भी जब एकटे होते हैं तो उसको हम शाला कह देते हैं तो भाई वो इस्थान है तो क्या है रहने के स्थान को क्या कहा जाता है शाला तो कहेंगे जन्तु नाम शाला जन्तु की जो शाला यानि जन्तु के रहने के इस्थान को अब ये रहने का इस्थान क्या हो बनिया इतनी को अपने अलग-अलग शब्दों में ना लिख के आमने सीधा क्या दिया शाला क्या लिख दिया शाला कि जन्तु की शाला को चिडिया घर कहते हैं तो कहेंगे जन्तु नाम शाला जन्तु शाला इती कथ्याते तो हमने इस प्रकार से इसका वाक्या बना दिया कि जन्तु ओं की शाला को जन्तु शाला कहते ठीक है अब कहें कह रहे हैं जन्तु शाला में होता क्या है आप कहfindगे जो जन्तु शाला यानि चिडिया घर में बहुत सारे पशु पक्षी होते हैं जन्तु के साथ में यह बढ़िया की मातरा लग गई है बढ़िया की मातरा सीगी कैसा हो गया कारांथ हो गया तो हमें क्या लगाना पड़ता है याम जैसे कि हमने बाली का शब्द का क्या बनाते हैं बाली का याम, लता याम तो यहाँ पर भी हम बनाएंगे जन्तुशाला याम यानि जन्तुशाला में क्या कहेंगे हम जन्तुशाला में जन्तु शालायाम अब क्या रहते हैं अनेक तो अनेक को अनेक लिख दिया अनेक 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 शब्द के भी भाई हमारे रूप बन गए कहेंगे अनेके बहुत सारे पश्वह पक्षि नह चा भवन्ती पशु शब्द का बहुँ वचन लगाया क्योंकि एक नहीं रहते हैं मात्र जैसा वारी का रूप बनता है वैसा पक्षी का रूप बनता है तो जैसे वारी नह बनता है तो पक्षी बन गया हमारा पक्षी नह काएंगे जन्तुशालायाम यानि जन्तुशाला में अनेके पश्वह चपक्षिनः पशू और पक्षी होते हैं तो भवन्ती होते हैं ठीक है निवसंती निवास करते हैं भवन्ती होते हैं जन्तुशालायाम अनेके पशवह च पक्षिनहा अब च क्या होता है हम बाद में लिखते हैं पशवह पक्षिनहा च भावन्ती ठीक है हो गया आगे देखेंगे अब लिखा है जनाह इमान पक्षिनहा पशून च द्रश्टम दूर तहा आगा चन्ती क्या लिखा है कि लोग इ इमान शब्द कहां से आता है, एदम शब्द में ही, हमारा कौन सा, पुरलिंक शब्द में, दूतिया वेविभक्सि का बहुवचन, यहना इन को, किनको इन पशु पक्षियों को, तो पशु शब्द भी बन गया, पशून, जैसे भानुन बनता है, हैना, दूतिया वेभक्ष तो कहेंगे इन पक्षियों क्योंकि पशून और पक्षिन यह दोनों ही कैसे बने हैं दुईतिया विभक्ति वाले बने हैं दुईतिया का बहुवचन बना हुआ है इसलिए हमारा इमान शब्द भी क्या बन गया जो हमारा इदम शब्द है वो भी क्या बन गया इमान बनिया यानि इन को, इन को किन को? इन पशुपक्षियों को चद्रिष्टुम देखने के लिए दूर तह आगच्छन्ती, दूर से आते हैं हम जब कभी सी का अर्थ लगाना हो तो हम क्या कहते थे? निकट तह यानि पास से, दूर तह यानि दूर से तो ये जो तह लग जाता है, वो हमें सी का अर्थ बता देता है जहां हमें कभी पंचमी बिवक्ती ना लगाना हो तो पंचमी बिवक्ती के स्थान पर ये हमारा प्रियोग होता है जैसे आपने कभी कभी पत्र में देखा होगा लिखा रहता है दिल्ली तह तह जो लगाया जाता है क्या बताता है हमें अर्थ सीक आर्थ बताता है कि दिल्ली से कर रहे हैं या फिर हम कहीं और से कर रहे हैं जहां सीक आर्थ बताना है वहाँ पर हम तह शब्द भी लगा देते हैं निकट तह पास से दूर तह दूर ठीक है द्रिश्टुम देखने के लिए तुम उन प्रत्या है के लिए कार्थ बनिया के लिए दूर तह आगच्छंती दूर से आते हैं जन्तुशालायाह सरवाह व्यवस्था प्रशासने क्रियंते जन्तुशाला की सारी व्यवस्था कौन करता है प्रशासन करता है तो हम कहेंगे जन्तु शाला की काकी की का अर्थ बनाना है इसलिए यहाँ पर जैसे लता बनता है लतायाह सश्टी विभक्ती में काकी की का अर्थ बता देता है तो हम कहेंगे जन्तु शालाया यानि जन्तु शाला की सरवाह व्यवस्था सारी व्यवस्था क्या कौन करता है प्रशासनेन प्रशासन के द्वारा प्रशासन लिख दिया के द्वारा का अर्थ लगाना है तो प्रशासन कैसा है अकारांत शब्द है नपुनसकलिंग है नपुनसकलिंग और पुरलिंग के एक जैसे बनते हैं तरतियाविभक्ती से तो प्रशासन जैसे बालक बनता है बाल लो बच्ची जन्तु शाला में जाकर कि कैसे होते हैं प्रसन्नाह भवनती अगर यहां कहेंगे आप बालकाह जन्तु शालाम आप कहोगे इधर अर्थ तो निकला है कि जन्तु शाला में जाकर अगर आप जैसे वाक्य बना रहे हूँ कि बच्चे या लड़की या बालक ठीके बालक जन्तुशाला या चिडिया घर में जाकर खुश होते हैं खुश होते हैं ठीक है तो अब हम क्या कहेंगे बालक अब एक नहीं है बहुत सारे हैं इसलिए क्या दिया बालका अब जन्तुशाला में अब में का अर्थ आ रहा है तो इस हिसाब से आपको में के हिसाब से क्या लगाना चाहिए इसमें जन्तु शालायाम लिखना चाहिए लेकिन इसके बाद में यह जो जाना शब्द जड़ गया था ना तो इसने गत्य अर्थी दुतिया का सूत्र लगा दिया गत्य अर्थे द्वीतिया तो जाने की धातु जहां पर होती है वहां मैं का भी अर्थ जहां जहां कहेंगे विद्य देखें यह गत्य अर्थे द्वीतिया सूत्र याद रख लिए जहां पर जाने की यानि गम धातु का जहां प्रयोग हो रहा होगा जाने की धातु के अर्थ में हमेशा जहां जाया जारा होगा उसमें मैं का अर्थ होती हुए भी द्वीतिया लगाई जाती है इसलिए यह जन्तु शालायाम याम नहीं लेखा, यहां पर जन्तु शालाम लेखा, जन्तु शालाम गत्वा प्रसन्ना भवन्ती, यानि जन्तु शालाम में जाकर प्रसन्न होते हैं, तो इस प्रकार से ये अपने पांच वाकी जन्तु शाला की उपर अपनी पुस्तक में दिये हुए हैं तो इसको हमने पढ़ा दिया कैसे एक बार फिर से हम रिवाइस कर लेते हैं जन्तु शालान, जन्तु नाम शाला जन्तु की शाला, जन्तु शालायती कथ्यते जन्तु शालायाम अनेके पश्वह पक्षिनह चा भवन्ती जनाह इमान पक्षिनह पश्वह चा दृष्टुम दूरत अगच्छनती फिर कहेंगे जन्तु शालाया सरवाह विवस्था प्रशासे नेन क्रियनते फिर कहेंगे बालकाह जन्तु नाम देखकर अब कहेंगे जाकर या देखकर अब हमें दृष्टुआ अगर जन्तुओं को लिखना है तो आप कहेंगे बालकाह जन्तु नाम दृष्टुआ प्रसन्ना भवन्ती इसकी बाद अगर आपको अपनी आप से यह नहीं कहना है कि बालक वहां जाकर खुश होते हैं आपको अगर ऐसी लिखना है कि बालक जन्तुओं को देखकर जानवरों को देखकर इसमें जन्त जैसे बालकान हो जाता है तो जन्तु शब्द हमारा जैसे उकारांत शब्द है ना पशु शब्द बनता है पशु हमारा कैसा बनता है उकारांत शब्द है तो इसमें हम जन्तु में क्या लिख देंगे दूईतिया बिभक्ति का बहु अचन लगा देंगे यह पशु शब्द लिग देंगे तो पशून लिग देंगे वीदिया बिभगती के कि बाल का हाँ पशून पक्षिन हाँ चडृष्टवा यानि जो बालक है पशू और हम्ञीयों को देख कर प्रसनाह भवनति तो इस प्रकार से भी आप बाकि बना सकते हो तो देखकर जाकर चलकर तो ये कर का भाव लगाना है तो हम इत्वा प्रत्या लगा दीते हैं तो इससे कर और करके का अर्थनिका लाता है योगि अनुछेद हमें स्वेम भी बनाना सीखना है तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें हम ध्यान रखेंगे तो हम अपने वाकिय अच्छे से बना पाएंगे चलिए दूसरा देखते हैं इसमें हमारा कौन सा दिया है स्वच्छता स्वच्छता के उपर हमारा अनुछिद अगर लिखनी को आता है तो अपन कैसे लिखेंगे स्वच्छता जीवन में आवश्यक होती है स्वच्छता जीवन में आवश्यक होती है तो स्वच्छता में तो हमें कोई परिवर्तन नहीं करना क्योंकि भाई उसमें क्या क्या रहा है स्वच्छता होती है करता है तो करतरी प्रत्मा प्रत्मा विभक्ती लगी है तो हमने लिख दिया उसको स्वच्छता को स्वच्छता क्यों इसमें कोई परिवर्तन नहीं तो प्रत्मा विभक्ती में आकारांत जो शब्द होते हैं एक वचन में उनका रूप कोई परिवर्तन नहीं होता बालिका बालिका रहती लता लता रहती रामा रहती है स्वच्छता स्वच्छता है छाया छाया रहेगी दया दया रहेगी ठीक है और हमारी और भी जो होते हैं दया हो गया इस प्रकार से तो बड़े आखी मात्रा से अंतु होने वाले ठीक है एक वचन का कोई रूप परिवर्तन नहीं होता, जैसा का तैसा लिखा जाता है, तो हमने का स्वच्छता जीवन में, अब मेका अर्थ बताना है, इसलिए हम इसको क्या लगाएंगे, सब्त में बिवाक्ती, तो कहेंगे जीवन में, तो जीवने आवश्यक होती है, अब पुर लिंग न पुनसक लिंग कुछ भी हो, तो क्रिया लिंग की अनुसार कभी नहीं बदलती है, बदलती है तो सिर्फ पुरुष और वचन की अनुसार, वो पुरुष देखती है कि सवच्छता कैसा है, प्रथम मध्यम्यावत्तम, तो मैं नहीं है, तुम नहीं है, तो भवती यहां पार लगी हुई है स्वच्छता जीवन में आवश्यक होती है तो कहेंगे स्वच्छता जीवने आवश्यकी भवती आवश्यक होती है सामान्यतया हजया सामान्यतया यानि सामान्यत जनाह क्यते हैं सामान्यतया सामान्यत रूप से लोग स्वग्रहम स्वच्छी कुर्वंती सामाने रूप से लोग अपने घरों को अब अपने घर को तो अप स्वग्रहम ग्रह शब्द में वीत्या भिवक्ती अपने घर को स्वच्छी कुर्वंती स्वच्छ करती है परम लेकिन मार्ग के प्रतिवेश को मार्ग को और प्रतिवेश को और अपने चारों और के वातावरण को स्वच्छताया या किरें मार्ग के और प्रतिवेश के यानि आसपास के हमारा जो आसपास जो हमारी जगे होती है उसको स्वच्छताया उसके स्वच्छता के विशय में अवधान अमना यच्छती बिल्कुल ध्यान नहीं प्रदान करते हैं, बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं, कहां पर नहीं देते हैं, कहां पर नहीं देते हैं, कहां रहे हैं, जनाह, लोग, स्वागरहम सुच्छी कुर्वंती, अपने घर को तो स्वच्छ रखते हैं, लेकिन, अब लेकिन किस से बनता है परम परम शब्द से क्या बनता है लेकिन मार्ग के और अपने परिवेश के या प्रतिवेश के और अपने प्रतिवेश की स्वच्छता के अब स्वच्छता में भी काकी के का अर्थ बताना था तो मार्ग में एक वचन का रूप लगा दिया तो मार्गस्य हो गया प्रतिवेश शब्द अकारांत है काकी के का अर्थ लगाना है सुस्या लगा दिया तो क्या होगी अब मार्गस्य प्रतिवेशस्या दोनों ही नपुन सकलिंगवाची शब्द है अकारांत है क्योंकि अकारांत बालकी जैसे रूप बनते हैं तिर्दिया से सब्तमी तक के तो मार्ग बन या मार्ग स्य प्रतिवेश स्य च च च कहते हैं मार्ग की और प्रतिवेश की स्वच्छता के विशय में तो कहेंगे स्वच्छता के, तो स्वच्छता में की कार्थ लगाना है, तो सश्टी विभक्ती लगाई, तो जैसे लता बनता है लतायाह, तो सश्टी विभक्ती में, पंचमी सश्टी में लता शब्द करूँ, क्या बनता है लतायाह, लतायाह, ठीके, तो कहेंगे स्वच्छ स्वच्छता या विशय में कार्थ लगाना है सक्तिमी विभक्ति हम बार बार इसलिए बोलते हैं क्योंकि आपको सुनके सुनते याद हो जाएगा कि में कार्थ जहां आ रहा होगा सक्तिमी विभक्ति लगा देंगे सच्थी विभक्ति काकी के कार्थ निकली का लगा देंगे हिंदी में बनाएगा हिंदी में बनाने की कोशिश कीजिए जब हिंदी में आप बना लेंगे वाकि किसी भी विशय के उपर उसमें फिर आप देखेगा उसमें क्या जोड़ना है आपको विभक्तियां जोड़नी है चिन्नों के अनसार स्वच्छता की विशाय में तो विशाय अवधानम ध्यान न यच्छनती नहीं देते हैं यच्छ यानी देना तो कई नहीं देते हैं ध्यान नहीं देते हैं बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं क्या करना है हमाई अपना घर साफ रखना है और घर का कचरा लेके बाहर जगे पड़ी हुई है वहीं पर फेंग दिया क्यों भाई वो भी तो हमारे आसपात का परिविश है वहां की गंदगी से भी तो बीमारिया फैल के हमारे घर में आई नी तो ये चीज़ें हमें ध्यान ड़क नहीं है अब क्याने है हमारे जो प्रधान मंत्री है नरेंद्र मोदी राष्टर पितुहु गांधी नहा जनम देवा से स्वच्छता अभियान से आरंभम कुर्व कृतवान के रहे हमारे अगर आपको अस्माकम के साथ में देश भी लिखना है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री है ना हमारे देश के प्रधानमंत्री या भारत के प्रधानमंत्री लिखना है तो आप लिख सकते हैं भारत तस्य प्रधानमंत्री या अस्माकम देश से हमारे देश के प प्रद्धान मंत्री नरिंद्र मोदी ने क्या किया है राष्ट्र पितु हुँ यानि राष्ट्र पिता के किस के गांधी नहाँ राष्ट्र पिता गांधी के राष्ट्र पिता महात्मा गांधी के अब पूरा लिखना है तो महात्मा गांधी भी लिख दीजे जरूरी की की का अर्थ लगाना तैसलिए नहां लगा हुआ है महात्मा गांधी नहां महात्मा गांधी के जन्म देवस पर तो जन्म देवसे सब्तमी भी भक्ती जन्म देवस पर स्वच्छता अभियान का आरंभ करा किया आरंभ किया तो क्या हो है जन्म देवस पर स्वच्छता अभि आगे चलते हैं अधुना बालकाह अपी आज बालक भी स्वच्छता विशय जागरुकाह संती आज के जो बालक है आज अब अब या आज अधुना कार्थ हुआ अब जो बालक है बालक भी स्वच्छता विशय जागरुकाह संती जागरुक हो रहे हैं अब जागरुकाह क्यों लेखा क्योंकि बालका है एक बालक हो था तो जागरु को लेखते ठीके लेकिन बहुत सारे जागरु का संती जागरु को हो रहे हैं ते वे स्वग्रहम विद्यालेंचा यथा शक्तिम स्वच्छम कर्तुम प्रियतंते के रहे हैं वे स्वग्रहम अपने घर को विद्या और व तुम यानि करने के लिए प्रियातंते यानि प्रियास करते हैं आज जो बालक भी हैं वी क्या करते हैं अधुना बालक कहा अपी आज बालक भी स्वच्छता विशयम पर कैसे हैं जागरुक हैं सच्छता विशयम में जागरुक हैं वी अपने घर को चा विद्यालयम और विद हैं तो इस तरह से यह हमारे स्वच्छता की ऊपर आपका अनुच्छेद है पांच वाक्य आएंगे और भई पांच वाक्य ही है इसमें तीक है लेकिन देखे इतने ही तीक है पांच वाक्यों में इसका पूरा अर्थ निकल गया कि तो अब अगे देखते हैं हमारा अगे जो लिखा हुआ है वो लिखा है व्रक्षो रक्षती ही रक्षिताह व्रिक्षाह जीवनस से आधारा भवनती व्रिक्ष कैसे होते जीवन के आधार होते हैं व्रिक्षो रक्षती रक्षिताह का अर्थ क्या हुआ कि व्रिक्षो रक्षती आप व्रिक्ष की रक्ष क्या कीजि ध्यान किजिएगा क्यों? हम अगर पेड़ों को सुरक्षित रखेंगे तो पेड़ हमारी सुरक्षा करेंगे कैसे सुरक्षा करेंगे? जब आपको ठंडी चाया की जरुवत होगी आप धूप में निकल रहे होगे तब आपको जब उस धूप से अपनी रख्षा करनी होगी तब व्रिक्षा आपकी रख्षा करेंगे जब वायू में प्रदूशन बल रहा होगा तब उस समय पे जब आपको स्वच वायू और ऑक्सीजन की जरुवत होगी तब वो आपको अच्छी ऑक्सीजन दे के आपकी रख्षा करेंगे तो क्यों कहा गया है ये व्रिक्षो जैसे हम कहते हैं धर्मो रख्षती रख्षता है यानि ज़र रख्षत किया हुआ धर्म हमारी रख्षा करता है यासे ही कह रहे हैं विरिक्षो रक्षती यानि वरिक्षों की रक्षा कीजिए जिसे रक्षिता है वो भी हमारी रक्षा करते हैं तो अब हम कहेंगे विरिक्षा जीवन का आधार होते हैं विरिक्ष जो होते हैं जीवन का क्या है हमारे आधार है सबसे अधिक मेहत पूर्ण है व्रिक्षाह जीवनस से आधारा भवन्ती व्रिक्षाह अब व्रिक्ष कैसे एक व्रिक्ष तो होगा नहीं बहुत सारे हैं तो हम कहेंगे व्रिक्षाह जीवन का काकी के कार्थ लगाना है तो जीवन में हम सश्थी विवक्ती लगा देंगे तो कहेंगे जीवन से क्या है जीवन का आधार है तो कहेंगे आधाराह अब आधार अकेला व्रिक्ष लिखते तो आधार लिखते लेकिन व्रिक्ष बहुत सारे हैं इसलिए आधार शब्द भी क्या बन गया नहीं हो रही है अनेको व्रिक्षों की बात हुँ यह नेको पेड़ों की बात हो रही है तो हम कहेंगे व्रिक्षाह जीवनासिय आधारा भवन्तिन फीक है कोशिश किजिएगा कि हम जब आपको explain कर रहे हैं उसी में आप याद हो जाए हम कोशिश यही करेंगे कि आपको हम बोलते बोलते में ही हम आपको याद करवा दें आपके मन में कम से कम पांच में से दो-चार लाइन तो आपको याद होई ही जाए तो कहेंगे व्रिक्षाह जीवनस्य के उपियोगिनी भवत व्रिक्षों के द्वारा नदियों के द्वारा परवतों के द्वारा व्रिक्षों के द्वारा नदियों के द्वारा और परवतों के द्वारा शुशोभिता यम प्रकृति शुशोभित यह प्रकृति मानों के लिए उपियोगी है उपियोगी होती है इस सिर्फ ये जो पेड़ देख रहे हैं नदिया देख रही है परवत देख रहे हैं यह सब केवल प्रकृर्टी को शूभित नहीं करते है क्या करते हैं हमारे लिए उपयोगी भी होते है अच्छा हिमालय परवत किन के चीज़ों से रक्षा करता है हमारी विदेशी आकरवनकारी उसे रक्षा करता है रक्षक बनकर बैठा है उदर से आने में हर तमाम तरह की कठनाई हो जाएंगी तब आप आओगे तो रक्षा करता है, बहुत सारी चीज़ें तो कहते हैं वरिक्षई, वरिक्षाई नदियों की द्वारा और पर्वतों की द्वारा तो तीनों में हमें, अभी हम जो आपको बोल रहे हैं उसको आप हिंदी में भी लिखते जाएए न व्रिक्षों की द्वारा नदिएं के द्वारा और परवतों की द्वारा सुसोभित यह प्रिकृती ही है क्योंकि प्रकृति यहाँ पर क्यसी है त्री लिग वाची है इसमें अब एटरं मानवा नाम करते तो यह और अच्छी सार्थक लिखेगा तो कहेंगे मानवों के कृते से अर्थ लिया लियेगा तो कहेंगे मानवा नाम कृते मानवों के लिए उपयोगी नहीं हुआ दिते अब उपयोगी क्यों नहीं उपयोगी नहीं क्यों कहा क्योंकि प्रिकृती हमारी स्त्रीलिंग है तो उपयोगी बन गया उपयोगी नी भवती होती है उपयोगी होती है परम लेकिन स्वार्थ रता लेकिन स्वार्थ में रत स्वार्थ में अंधा होकर स्वार्थ में लिप्त होकर या स्वार्थ वस मानवाह विकासम प्रती अंध धावन शीला अंधी दोड में लगन है किस में कह रहे हैं लेकिन स्वार्थता मानवा स्वार्थ रता स्वार्थ में रत जो मानव है वो कैसा कह रहे है विकासम प्रती विकास की और अंध धावन शीला निर्मम भावे रिव्रिक्षान करतन की क्या कहते हैं लेकिन स्वार्थता में अंधा होकर स्वार्थता में मानव विकास की प्रती अंधी दोड में क्या करता है अंधी दोड में लगन होकर निर्मम भाव से निर्मम यानि कोई दया नहीं दिखाते हैं पेड़ों को काटने में व्रिक्षान करतनती काट देते हैं तो अब देखी, कितना मतलब उसमें लिखा हुआ है कि लोग, विकास के प्रती, जो लोग है, मानव है, वो क्या किया रहे है? स्वार्थ में रत होकर, विकास करने के लिए एक बाद बताईए, अगर यह मार्ग बन रहा है, सीधा मार्ग बन रहा है ठीक है और यहां पर मान लीजिए कि यहां पर व्रिक्ष लगा हुआ है एक क्या लगा हुआ है व्रिक्ष और आपको मार्ग ऐसा बनाना है आपको सीधा तो आप क्या करोगे क्या हो रहा है हो क्या रहा है सीधा इसको ऐसा काट दिया यहां से मार्ग बना दिया क्यों ये मार्ग क्या इस तरह से ऐसे नहीं हो सकता है क्या कहीं पर आपने नहीं देखा है क्या मोड नहीं होती है क्या होती है ये अगर आपको बचाना है आपके मन में है कि आपको नहीं पेड काटने है तो बचाने के कई तरीके हो सकते हैं मार्ग ऐसा बन रहा है तो उसको गुमावदार बना दीजे थोड़ा सगुम जाएगा क्या दिखकते पेड़ को बढ़ने में 20-25 वर्ष लग जाते हैं तब जाके बड़ा पेड़ बनता है एक विशाल व्रक्ष बनता है लेकिन उसको काटने में 20 मिनिट भी नहीं लगते हैं और काटके उसको खतब कर देते हैं तो या तो उसकी जगह पे आप उसको दूसरी जगह पे स्थापित कर सकते हो तो यह तो हम करेंगे नहीं हम तो काटेंगे सीधा तो क्या कह रहे हैं लेकिन स्वार्थ रत जो मानव है स्वार्थ में लिप्त हुआ स्वार्थ में अंधा ह हुआ जो मानव है विकासम प्रती विकास के प्रती अंध धावन शीला अंधी दोड में लगन हुआ निर्मम भाविन निर्मम भाव से बिना दया की भाव से व्रिक्षान क्रिंतंती व्रिक्षों को काटता है असमा भी सर्वई तथ्यम इदम धातव्यम केते हैं असमा भी हमारे द्वारा भी सर्वई है हम सभी के द्वारा भी तथ्यम इदम इस तथ्य को ध्यातव्यम जानते हुए यत कि यदा वयम रिक्षानाम रक्षणं करिश्याम तदा व्रिक्षा असमा कम रक्षा करिश्यनती इत्तम पुर्श है इस लिए के लिए करेंगे इत्तम पुरुष के लिए इस लिए करेंगे गागी का एस परकार से वाकिय बनते समय ध्यान रखना की अगर हम का प्रियोग कर रहे हो तो क्रिया जो बन रही होगी उसमें भी वही पुरुष वचन लगाना अब ये वयम है तो उत्तम पुरुष के बहुचन की क्रिया यहां पर आमह लगेगी ना कि आमी ठीक है तो ये भी चीज़ें हमें ध्यान रखने होगे क्योंकि अनुच्छिद हमें स्वेम भी बनाना परतकत है और स्वेम बनाएंगे तो हम क्यासे लिखेंगे हम देखेंगे तो कहेंगे वयम और पश्याम ठीक है इस प्रकार से हम अपने रूप बनाएंगे अस्मा भी ही सर्वई तथ्यम इदम हमार हम सभी के द्वारा अब हमको तो अकेला किस से दर्शा सकते थे वयम से अस्मा भ ही ही सरवई हम सब की द्वारा तथ्यम इदम तथ्यम इदम तथ्यम इदम इस तथ्य को ध्यातव्यम ध्यान रखना चाहिए कि यदावयम व्रिक्षानम कि जब हम व्रिक्षों की का रक्षण करिश्याम जब हम व्रिक्षों का रक्षण करेंगे तदा व्रिक्षा तभी व्र वो कब बचेंगे नहीं तब क्या आपकी रक्षा कर लें ग्लोवल वार्मिंग की जो समस्या होती जा रही है ग्लेशियर जो पिघलते जा रहे हैं समुदर का इसतर धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है तो भाई ये क्यों बढ़ रहा है क्योंकि प्रतिवी पर कारवन उन तो कहां से मिलेगी के वलब रिक्षों से और रिक्षों को कारते जा रहे हैं यहां जग्न संक्या बढ़ते जा रहे हैं प्रतिवी से टकर आती हैं उपर जा ही नहीं पाती है जैसे कि देखो बाहर आपने देखी होगी ना कि जब कार बाहर रखी होती ना धूप में तो जब उसको बहुत अगर गर्मियों के टाइम पर देखना गर्मी आप बाहर खड़े रहे हैं इतनी गर्मी नहीं लगे कि जैसे ही आप कार में इंट्री करते हो तो आप खतरनाक वाले गर्म हो जाते हैं आपको लगेगा जल्दी खिड़िए खुलो कार की इतनी अंदर गर्मी होती है कहां से आजाते हैं क्योंकि भाई जो कांच कांच क्या करता है कि बहुत सूरी की किर्णों को अंदर तो आने देता है लेकिन परावर्तित नहीं देता है है क्योंकि बहुंग बंती जा रही है मोटी मोटी निखुण कि छोड़ने वाले तो बहुत सारे हो और जो लेंदे वाले जो बिक्ष्षे वह विच cz तो सूरी की क्यchyड़ंआ आती है लेकिन परावर्तित कहले बाहर जाहीं नहीं पाती है तो यह गरम ओ रहा है तो बस यहां के भाई जो अमारे मिले प्रश मिलेच सियर гарप और प्रीच मथ्व के अपड़नों नदियां जो हमारे जलवाईव में परिवर्तन हो रहा है इस सब को नियंतरित करने का एक मात्र साधन केवल व्रिक्ष है हमारे पास ठीक है न तो हमें व्रिक्षों को हमें केवल अनुछे दिलेखन तक ही सीमिज नहीं रहे यह सारी चीज़ें हमें व्यवहारिक तामें भी आनी आपको कर्वा रहे हैं आपने ऊनकोई याद कर लिया और पेपर आया आप इसलिक आगए इतना ही नहीं है हमें स्वैंबी इन चीजों को सी करना भी और है उस चीज को भी द्धान लगरई निर्मंभाव के साथ में व्रिक्षण कbergerतलति वक्षा को कार्ट रहा All Day अस्माभी शर्व्य तथ्यम एदम ध्या तवियं हम सभी को बी यह तथ्य इदम यह तथ्य ध्या तव på दो थ्यान ड्यान रखनाशाई की यदाव रिक्षानाम रक्षडं करश्यमन जब हम रिकषों की रक्षा करेंगे impe Всем आयम दर्शनिय अप है किसके दान के विषय में श्लोक अयम दर्शनिया ही यह है हमारा श्लोक दर्शनिया है कौनसा के पत्र पुष्प फलत चाया मूल वलकल दारू भी ही गंध निर्यास भस्म स्थितो क्या कामान वितंत वे केते हैं देखी कितनी सारी चीज़ें पत्र हुआ पुष्प हुआ फल हुआ चाया हुआ मूल उ उसका वलकल उसकी दारू भी है उनकी जड़ आप देखें व्रिक्ष के जड़ से लेकर फूल पत्ती फल एक एक चीज़ें उसकी कैसी होती है बहुमूल होती है गंध उसकी निर्यास भस्मास थे तो क्या कामान वितंत थे मतलब अब इनक यह बताए जब यह इतनी चीज़ इसमें से हमें सुगंद भी लेनी होती है तब हम फूलों का ही प्रियोग करती है अच्छी सुगंद का निर्माण करने के लिए कौन सा फ्लेवर कौन सा रूफ रूम फ्रेश्णर लेकर आ जाए तो कहेंगे हम जैस्मिन वाला रोज वाला कहां से आ रहे हैं पेड़ों से आ हो गया अनुच्छी ठीक है चलिए आगे बढ़ देते हैं अगर आ जाए तो ठीक है अगर आपको समझ में आ रहा है कि आप शलूक लिख सकते हो तो बहुत अच्छी बात है नहीं लिखना है तो आपने पांच वाके तकम्स कम आप लिखे दीजिए ठीक जा अच्छा इसमे अनिकों चीजें प्रदान करते हैं तो आपन लिख सकते हैं यहां पर वाके की व्रिक्षा मनुष्य से अब आपन Statistics को यहीं कि व्रिक्षा अस्माकम यानि हमें क्या करते हैं बहुत सारी तो कहिंगे हम बहूनी वस्तुनी बहुनि वस्तूनी ददाती तो इस प्रकार से भी लिख के वरिक्षाह अस्माकम वरिक्ष हमें बहुनि वस्तूनी ददाती बहुत सारी वस्तूएं देते हैं यहां लिख देते हैं आपको अगर लिखना हो अगर छूटी सी लाइन है लिख सकते हो कि व्रिक्षाह अस्माकम यानि हमें बहूनी बहुत सारी तो कहेंगे बहूनी वस्तुनी अब वस्तु शब्द कैसा है हमारा उकारांत है नपुन सकलिंगे है तो हमारा क्या बन गया वस्तुनी जैसे मधू बनता है न मधूनी तो इस प्रकार से वस्तु बन गया वस्तुनी द बर्दाती यहां लिख देते हैं ठेक हैं? ऐसे ही हम और भी क्या कह सकते हैं कि मनुस जो व्रिक्ष जो होते हैं क्या देते हैं? स्वाच्छ वाईउट भी देते थे हैं तो हम लिख सकते हैं इसमें व्रिक्षाह अच्छा ये भी लिख सकते हैं कि व्रिक्ष व्रिक्षाह अस्माकम स्वच वायूह ददाती व्रिक्ष हमें स्वच वायू भी देते हैं स्वच अस्माकम परम मित्रम अस्ति तो आप लिख व्रिक्ष अकेला लिखना है तो आप लिखेंगे व्रिक्षाह अस्माकम यानि हमारे अब हमारे के लिए असमाकम शब्ध प्रियोग कर लेजे और मित्रत बताने है तो कहेंगे व्रिक्षाह असमाकम परम मित्रम संती परम यानि कैसे घनिष्ट बहुत अच्छे परम मित्रम संती अब संती क्यों लगा दिया? अस्ती क्यों नहीं लगा या? एक व्रिक्ष होता तो असती लगाते बहुत सारे हैं तो हमने संती लगा दिया तो इस प्रकार से ये हमारी क्या हो जाएंगे और हम और भी क्या लेख सकते हैं कि व्रिक्ष हमारे वातावरण को भी शुद्ध करते हैं तो हम क्या लेख सकते हैं व्रिक्षाह अस्माकम वातावरणे शुद्धम कुर्वन्ती के व्रिक्ष हमारे वातावरण को भी शुद्ध करते हैं तो इस प्रकार से अपन व्रिक्ष के वारे में किया क्या करते हैं पहले हम उनकी बारे में बता सकते हैं कि व्रिक्ष हमारे व्रिक्ष हमारे यह कर सकते हैं क्योंकि हमें पहले उपयोगी भी बताना चाहिए कि भाई हमें इस तत्य को याद रखना चाहिए कि जब व्रिक्ष हम व्रिक्षों की रक्षा करेंगे तभी तो व्रिक्ष हमारी रक्षा करेंगे तो इस प्रकार से अपन व्रिक्ष के उपर आराम से बहुत अच्छा निबंद पहले भी हमने आपको इसमें अनोचित हमने एक सरल भाषा में भी करवाया है ये तो अपनी इसमें अभ्यासवान भाव में दिया हुआ था तो इसको भी हमने का आपको बता दे कि भई कोन सी वाकिय हमें कहा से अच्छा लग जा उसको हम आपसे लिख सकते हैं अब लिखा हुआ है अगला आपका टॉपिक है बुक में हीमादास हीमादास कोन है उनकी वारे में पढ़ लिते हैं हीमादास कोन है असमराज्यस्य असमराज्य की एकस्मिन अती निर्धने क्रिशक परिवारे जन्म अलभत हीमादास असमराज्य की एक अती निर्धन कैसे क्रिशक परिवार में निर्धन परिवार में जन्म प्राप्त हुगा इमादास का जन्म कहां हुगा? एक अती निर्धन कृषक परिवार में अब एक अती निर्धन में लगाते फिर कृषक में लगाते इसलिए क्या होता है? भई जो हमारा विशीशन बनता है विशेश जैसा ही बनता है, हमेशा बता है ना कि क्रिशक परिवार में, लेकिन वो क्रिशक परिवार कैसा था, अती निर्धन था, तो दोनों में ही मेकार्थ लगाना है, तो दोनों में ही सब्तमी विभक्ति लगा दी गई, इसमें लखी गई, कि एक असमिन, एक में, और कैस क्रिशक परिवार में एक परिवार में तो एक भी इसकी विशेष्टा बन रहा था तो देखी एक में भी सप्तमी विभक्ति लगी तो एक कस्मिन हो गया परें क्रिशक परिवार कैसा था अतिनिर्धन था तो उसमें भी सप्तमी विभक्ति लग गई क्योंकि ये दोनों ही अस्याह जन्म इनका जन्म जनवरी माशस्य की नवभ्यां तिठाऊ दे शहस्त्रत मैं कौन्सी कह रहे है नवम सी पता चला जन्म हो गया जनवरी हो गई पहला मन्त हो गया और दो शहस्त्र, दो शहस्त्र का मतलब क्या हुआ? 2000, नो जन्वरी 2000, वर्षे अलब्हत ताप्त हुआ, कब हुआ उनका जन्म? दो शहस्त्र, नो जन्वरी, तो कहेंगे जन्वरी मास्की नो मीत थी के 2000 भी वर्ष में हुआ किते हैं, दारिद्रयात डरिद्रता के कारण, सुविधा नाम आभावे, सुविधाओं के आभाव में, सा नियमेतम प्रसिक्षणम् अपी ना प्रापनुत, किसके आभाव में? दारिद रयात गरीवी के कारण सुविधा नाम आभाव सुविधाओं के आभाव में अब सुविधाओं के काकी की कार्थ लगाना है सुविधा एक नहीं वह सारी हैं तो बहुच लगाया है तो सुविधा नाम सुविधाओं के आभाव में तो आभावी सव नियमितं प्रसि प्रशिक्षण और अपि छीक? प्रशिक्षण भी न प्राप्नुत नहीं प्रात्थ कर पाई तथा पि तब भी सा हतोचसाहा ना भवत, ना भवत न और अभवत तबे भी वो हतोत साहित नहीं ही हानी उत्साह कि उन्हें कमी नहीं हुई विंशती वर्ष परियंत केते हैं विंशती वर्ष परियंत 20 साल के बाद वैशाम करते यानि आयू में या इन्होंने क्या किया आई ए ए ए ए ए ए फ धावन प्रतियुगिता अभवद कितनी 20 वर्ष की आयू में हैं क्या हुआ इन्होंने आई ए ए ए ए ए ए ए ए फ धावन प्रतियुगिता अभवद जो हुई तस्याम सा उसमें उन्होंने स्वन पदकम प्राप्त्य भार्थ वर्षम गोर्वान वितम अकुरूत उसमें सा उसमें उन्होंने स्वन पदक को प्राप्त करके भर्थ वर्ष को गोर्वान वित किया उसमें तस्याम उसमें सा उन्होंने स्वन पदकम स्वन पदक को जहां पे को का अर्थ आ रहा है वहां पे बीतिया विभक्ती देख रही हूँ आपको सा ने का अर्थ है तो प्रत्मा भिभक्ती लगी है तस्याम उसमें मे का अर्थ आ रहा था तो हमारा तत शब्द में क्या बन गया तत भूबी किसके लिए स्त्रीलिंग वाला तत तत बन गया हमारा तस्याम और पुरलिंग होता तो तस्मिन लगती है तो तस्याम उसमें उन्ह प्राप्त करके भारत वर्ष को गौरवानवित किया ठीक है आगे लिखा है वस्तुताहा आदर्श रूपा पेर्णा स्वरूपा च सा सर्वस्माई यो वर्ग क्यते हैं युवा वर्गाई यो वर्गाई यो वर्गाई होना चाहिए इसमें तो ये क्या लिखा है वस्तुताहा कहें वस्तुताहा वे आदर्श रूप और प्रेर्णा स्वरूप सभी युवाओं के लिए हैं वस्तुताहा वो कैसी हैं सा यानि वे कैसी हैं सर्वस्माई यो वर्गाई सभी युवा वर के लिए कैसी है आदर्श रूपा और प्रेड़ना स्वरूप है इस प्रकार से यही मादास के बारे में भी आपकी बुक में हैं उसको हमने आपको समझा दिया आगे बढ़ते हैं अब लिखा हुआ है सहिश्नुता शहिश्नुता क्या होती है इसको अब हम अपने अनुछित क माध्यम से पढ़ेंगे लिखा है वयम प्रती दिननम हम प्रती दिनम हम हर दिन समाचार में समाचारेशु अब समाचार एक में नहीं होता है रूज बहुत सारे होते तो समाचार में के लिए हमने समाचारे नहीं करके कहा समाचारेशु सब्तमी का बहु अचन लगाया हम प अधिक्रत्य समाचारण शुनम हम बढ़ती हुई समाचारों को सुनते हैं कि शुन मह्रम्म वयम् वयम कि शुल महलगया क्यों आमी आव्हा आमहरं अम सुनते है प्रती दिन की बात ओ Fi न मोorsch सुनते हैं तो लटलकार का यहां पर श्रू धातू में लगया क्या मन गया श्रूनु मह सुनते हैं अतीव दुखदाईनी इशा इस्थिती यह अतीव बहुत अधिक दुखदाईनी इस्थिती है यतह कि अधत्वे जनेशु शहिष्णता याह आभाव जाता है कि अधत्वे यानि आज के लोगों में शहिष्णता की शहिष्णता याह शहिष्णता का आभाव हो रहा है वस्तुताह शहिष्णुतायाह आभावे मानवस्य दुर्गती एव भवती वस्तुताह ये लोग जानते नहीं है हालाकि शहिष्णुता के आभाव में मानव की दुर्गती ही होती है समाजस्य वेगटनस्य कारणम अपी समाज के विघटन के कारण भी धार्मिक सहिष्णताया आभाव एवा अस्ति समाज का जो विघटन हो रहा है उसके कारण भी धार्मिक सहिष्णता का आभाव हो रहा है आभाव ही है क्यों क्यों कि भई क्या होता है देखें शहिष्णता का अर्थ क्या होता है आप किसी भी धर्म के हो, आप किसी भी जाती के हो, आप किसी भी धर्म को मानने वाले हो, किसी भी ईश्वर को मानने वाले हो ईश्वर जब किसी को भेजता है तो वो समान होते हैं, कैसे होते हैं, एक समान होते हैं उनमें इष्वर भेजते समय ऐसा नहीं होता है कि किसी धर्म की व्यक्तियों को बहुत कुछ अलग तरह से सज़ित करके भेजे है ना उनमें कुछ दो-चार गोटा-पत्ती लगा के नहीं भेजता है और ऐसा नहीं है कि किसी को कुछ भी ऐसा कुछ भी 50 पर पैना कि इश्वार नहीं भीलता इश्वार सब को समान रूप से जन्म देता है यानि श्वार सबके लिए समान है उसको उनको ध्यान करने का उनको पुजा करने की हर सभीowing सब ही के कैसे होते हैं अपने अलग-अलग तरीके होते हैं तो हमें किसी को भी यह नहीं करना चाहिए कि नहीं हम अच्छी है आपका धर्म बुरा है हमारा धर्म अच्छा है आपका बुरा है क्यों धर्म क्या है धर्म अच्छाई की बातें सिखाते हैं चाहे कोई भी धर्म हो मुस्लिम हो सिक्ह हो ईजय कोई भी हो जैन हो। बवध हो पार्सी हो इतने सारे दर्म हमारे भारत में पाए जाते हैं सब अपने धर्म को मानते हैं तो ह्म हम एक दूसरी को देखकर हम कहेंगे यह अच्छे नहीं है यह बुरे है तो यह जो धर्म के नाम पर जो समाज का विगटन हो रहा है समाज से वेगटन से कारण हम अपी समाज के कारण समाज का बहता जा रहा है जाते के आधार पर धर्म के आधार पर बढ़ते जा रहे हैं लोग अपनी एक अखटा समूँ बना लेते हैं हम एक हैं अगर यह भावना आ जाती हैं तो पर्यावश को एक कर ना और जाती हैं तो automatically जैसे परिवार के सदसे में किसी को तकलीफ होती है तो हमें भी तकलीफ होने लगती है हमें भी कष्ट पहुँचता है तो ऐसे ही अगर हम समाज के व्यक्ति भी अगर एक दूसरे को कैसा समझने लगे यह अपने परिवर के सदसे जैसा, तो सब एक दूसरे की सुख दुख में खड़े होंगे, कोई किसी को हान पहुचाएगा ही ने, दो एसा संभाव है, संभाव है, हस्तक श्यप नहीं करो, किसी को यह नहीं दिखाओ, के हम स्रेश्थ हों और वो नीचा, क्यों? सब अपने आप में स्रेश्ट हैं सभी अच्छे सभी धर्म अच्छे हैं उनको मानने वाले अच्छे हैं क्योंकि सब धर्मों का सार एक ही होता है इश्वर का अच्छे से और इश्वर की भक्ति क्या बताती है इश्वर की भक्ति आपको अच्छे मार्ग बताती है इश्वर मदद करते हैं इश्वर तो उसमें सबसे जादा खुश होते हैं तो यहां क्या लिखत किया रहे हैं समाजस्य वेगटनस्य कारणम अपी समाज के वेगटन के कारण भी धार्मिक शहिश्णुता यह आभाव एवा अस्ती धार्मिक शहिश्णुता का आभाव हो रहा है यदि अस्माकम मनसी यदि हमारे मन में वयम सर्वे सद्रशा है है हम सभी एक जैसे हैं इती भावना भावित ऐसी भावना हो जाती है तदा प्रकृतिया एव वयम सहन शिलता भाविश्यान तो प्रकृति से ही अपनी आप ही आप में सहन शिलता हो जाएगी आपके अंदर शहन श चीवार यदि हमारे मन में वयम सर्वे सद्रशा इस्म हम सभी सद्रश है इती भावना भवित एसी भावना होती है तदा प्रकृत्याहाल याने प्रीकृति से ही ठीध tutor करति हम अपने पृप्रेई अपने मन fram ही वयम सेहनशीला भवश्यामा हम सभी अपने आप ही सहनशील हो जाएंगे क्योंकि जब यह भावना अंदर आ गई कि हम सभी एक हैं अलग-अलग नहीं है चांठ सुर्र जब依ा है जैसे आप मनश्य हो ऐसा दूसरा मनश्य है ओ कि मन में मन में मैकार कर लगाना है सब्ति विभक्ति लगे थोड़ा सा पन व्याकरण की दृष्टी वी चलते जाएंगे यदि अस्मा कम मन से यदि हमारे मन में वयम सरवे सद्रशायस्म हम सभी एक हैं इती भावना ऐसी भावना भवित ऐसी भावना होती है तदा तब प्रकृ सब्ति से ही हम वयम यानि हम सहनशीला भविश्यामा हम सब सहनशील हो जाते हैं सहनशील हो जाते हैं और सहनशील होना यानि सहनशील कब नहीं होती है कब हम किसी दूसरी को देखकर अगर अंदर से भावना अगर हमारे अंदर द्वेश्की है तो फिर वह भावना आपको सह नहीं रहने देगी आप उसकी अच्छी वी बात को बुरा ही समझने लगोगे तो जब हम यह माल लेते हैं कि हम सब एक ही हैं तो फिर क्या अच्छा क्या बुरा सब अच्छा है तो इस प्रकार से हमारे अंदर शेयन शीलता आ जाती है क्रोधम सैयम्या उचिता अनुचित वि को सैयम का उचित का अनुचित का विचार ही को अपी नेर्णय करतव्या फिर कोई ऐसा नेर्णय नहीं करेगा क्या उचित है क्या अनुचित है क्या क्रोध क्या सैयम विचार यह सभी चीज़ें विचार करके ही कोई भी नेर्णय करतव्या करना चाहिए यहां तक अपना हो यानि क्रोध पर संयम करके नियंत्रन करके उचित अनुचित पर विचार करके ही कोई भी निर्णय करना चाहिए कोई यानि कोई भी निर्णय करतव व्यह करना चाहिए हमें क्रोध पर संयम करके हमेशा क्रोध ही नहीं रहना चाहिए क्रोध तो तब ही आएगा जब आप किसी को देखकर आप उसको हीन भावना से देखोगे आप उसमें बुराइयां ढूनोगे तब ही उसमें क्या होगा हमें क्या होगा बुराइयां देखेंगी तो क्रोध आएगा तो क्रोध पर संयम करके तो क्या रहे हैं क्रोध्य सम्य कहते हैं संयम्य यानि संयम करके लिप लकार लगा हुआ है उसमें लिप प्रत्याय लगा हुआ है उचित और अनुचित का विचार करके ही कोई भी निर्ने लेना चाहिए या करना चाहिए तो करता भी है तो इस प्रका संस्करिक सिक्षन के बारे में हम पढ़ेंगे प्राचीनकाले संस्कृत थरह व्यवहार की भाशा थी, व्यवहार एक भाशा थी जैसे आज हम आपको समझाने के लिए हिंदी का प्रियोग Cloud का प्रियोग करते हैं, अंगरिजे का प्रियोग करती हैं को हम संस्क्रित क क्यों comment कर ही पूरा बोल की क्योंबि आज से आज आप बच्पन से कुन भाषा को पढ़ रहे हैं आप हिंदी में बात करना कुछ से कौन सी हिंदी पढ़िजान से कॉंदी मे बच्पन पने सही से कि दूसरी भाशा आपने अपने राजी के हिसाब से भाशां को छीति हैं फिर इंग्लिश कैसे के पात्थेक्रम में जोड़ बी गई है कि पहली क्लास से हमें पहली कक्छा से क्या जो हम पहले paper भी प्लेगरॉप में जो घ्किल घ्रिया क्लास तो उसमें श्युरूआत होग तो हिंदी का छोटा बड़ा बाद में आएगा ABCD पहले आजाती है तो इसलिए वह हमारी क्या हो गई English भी हमारी कैसी होती गई साधरन बोल चाल भाषा में हमारी लिए उस भाषा को हमने क्यों जल्दी सीखा आपको लगता होगा English सरल हो जाती है हिंदी सरल हो जाती है वह क्यों सरल होती है वह इसलिए क्योंकि हमने उसको बच्पन से उसको सीखना बच्पन से अगर संस्कृत को भी और पाटी करम में रख दिया जाया तो बच्चे जैसे हिंदी और English में बिलकुल बात करते हैं ऐसे ही संस्कृत में ही वह बोलना सीख एसा ना दिखता है और ना ही माना जाता है ठीक है संस्कृत भासा जन भाशा भावीत संस्कृत भाशा जन भाशा है ये तदर्थम संस्कृत भारती नामकम संस्थानम भ्रंस्कृत भाशाया प्रचारय प्रसारय चा प्रयत्ति अब संस्कृत भाशा जन भाशा भावीत ये इस अर्थ में जो संस्कृत भारती नामक संस्थान है संस्कृत भाषा के प्रचार के लिए और प्रसार के लिए प्रियातते प्रियास कर रहा है अत्र यहां पर अनेकाह परियोजनाह प्राचलयंति यहां पर अनेक परियोजनाएं चलाई जाती है जिसमें बाला नाम वयस का नाम चाकरती जहां पे बालकों के और बणों के लिए संस्कृत संभाशन सिक्षनस्य रुची करी विवस्था क्रियते जिसमें की बाला नाम, बालोकों के लिए और वयसकों के लिए संस्कृत संभाशन, यानि आपस में बादचीत करने में भी संस्कृत का प्रियोग करें तो संस्कृत संभाशन सिक्षन अस्य, सिक्षन की रुचिकरी विवस्था करियते, रुचिकर विवस्था की गई है जिसमें आपस में जो बातचीत भी की जाए वो क्यासे संस्कृत में ही की जाए पुस्तकानी अपी पुस्तके भी इस संस्था की द्वारा प्रकाशित की गई है संस्कृत सिक्षनम की बारी में यहां पर संस्कृत भाशा यहां संस्कृत सिक्षन के बारी में बताया गया है कि संस्कृत सिक्षन के लिए कौन सी संस्था यह क्या काम कर रही है तो उसके लिए ये जो संस्कृत भारती नामक संस्था है संस्कृत भाषा के प्रचार ब्रसार में लगी हुई है बहुत प्रियास कर रही है यहाँ पर देखे कौन-कौन सी पुस्तके प्रकाशित हुई है यहाँ से वदतु संस्कृतम, संस्कृत वियवहार शास्त्री, भाशा प्रवेश, गीत संस्कृतम, शेशु संस्कृतम, इत्यादीनी, अनेकानी, बाली उपयोगी, बालकों की उपयोगी पुस्तके भी अनेन स अजय आगे देखते हैं, किते हैं सांद्रमुद्रिका ध्वनी मुद्रिका अपी एतह प्राप्त मग्यो algumas खरंतर है। उप्युक्तम एतत स्थानम इसलिए संस्कृत भाषा की अधिगम के लिए संस्कृत भाषा को सीखने के लिए सर्वता उप्युक्तम एतत संस्थानम सर्वता उप्युक्तम सबसे उप्युक्त है संस्कृत के सिक्षन के लिए क्याते संस्कृत भाषा के सिक्षन के लिए या तो फिर क्या लिख सकते हो इस प्रकार संस्कृत भाशा संस्कृत भाशा या सिक्षणाय संस्कृत भाशा की सिक्षण के लिए सर्वत एतत स्थानम सर्वता उप्युक्त सबसे उप्युक्त है ऐसे भी लिख सकते हो अगर आपको यह कठिल लग रही है कि संस्कृत भाशा अप्यक्तम एतत स्थानम तो इसको आप परिवर्थित करके कैसे लिख सकती हो कि एतत स्थानम संस्कृत भाषा या संस्कृत भाषा के अपकाकी की कार्थ लगा ना इसलिए भाषा शब्द में हम सश्टी बिवक्ती लगा रहे हैं यह संस्थान या यह संस्थान संस्कृत भाषा के सिक्षण के लिए केते हैं उप्यक्तम अस्ति और सर्वथा उप्यक्त है सबसे अच्छा सर्वथा ओर लगा दीजी और अच्छा वागी हो गया उपयुक्तम अस्ति तो इस प्रकार से लिजी ये संस्कृत सिक्षन के उपर ये आपका जो अनुछिद था उसको हमने करवा दिया समझ में आया रिवाइस कर लें क्या एक बार? क्या करेंगे हम? प्राचीन काले संस्कृतम व्यवहारिश भासा आशीत आप चाहें तो इसको अलग-अलग नहीं है भाशा सीत क्या बन जाएगा? भाशा आसीत भाशा थी परम लेकिन अधुना एशा तथा न द्रश्यते न मन्यते यानि लेकिन अधुना एशा लेकिन आज ऐसा है अब ऐसा उस प्रकार का न दिखाई देता है न माना जाता है संस्कृत भाशा जन भाशा भावेद संस्कृत भाशा जन भाशा हो एत अदर्थम इस प्रकार इसलिए संस्कृत भारती नामक संस्थानम, संस्कृत भाषाया, प्रचाराय, प्रसाराय, चाप्रियातते संस्कृत भारती नामक जो संस्था है संस्कृत भाषा के प्रचार प्रसार के लिए प्रचार के लिए और प्रसार के लिए तो दोनों में के लिए है तो आय लगा दिया है चतुर्ती बिभक्ति लगा दिया संस्कृत भाषा के काकी के का अर्थ है तो संस्कृत भाषा या हली दिया सश्थी बिभक्ति लगा दिया संस्कृत भाषा के प्रचार के लिए और प्र अला नाम वयसका नाम चक्रते बालकों के और वयसकों के लिए ध्यान कीजिए का कभी भी आपको जैसे के लिए का अर्थ लगाना है और उसमें चतुर्ती भिवक्ति नहीं लगानी है तो यह जो कृते शब्द है यह भी के लिए का अर्थ बताता है तो उसके लिए हमें क्या क यह नाम हो जाएगा रा और शा के आने पे यह जुन्ना वüyorsun परिवर्थित हो जाता है कहें बेन मनुष्या नाम कृटे तो यह कृटे लगने से लिय का अर्थ निकल आता है और कि का अर्थ इसमें है ही मनुष्यों के लिए तो कृटे शब्द हमारा के लिए का अर्थ भी आ जाता है ठीक है बाला नाम यानी बालकों के चाव वयसका नाम और वयसकों के लिए संस्क्रिट संभाशन जैते हैं संस्क्रिट संभाशन सिक्षन की रूची करी व्यवस्था करियते रूची कर व्यवस्था की गई है अब व्यवस्था स्त्रीलिंग शब्द था इसलिए रुचीकर की जगा रुचीकर ही लिखा हुआ है वदतु संस्कृतम, संस्कृत वियवहार, शास्त्री, भाशा प्रवेह, गीत संस्कृतम, सिशु संस्कृतम, इत्यादीनी, अनेकानी बाले उपियोगी, बालो उपियोगी, बाल और उपियोगी अलग-अलग थी, साथ में मिलाया ओकी मात्रा गुण संधी से आगे पुस्तकानी अपी, पुस्तिकें भी अनेन संस्थानेन प्रकाशिताने जो संस्थान है वो प्रकाशित करता है सांद्रमुद्री का, ध्वनी मुद्री का अपी इतह प्राप्त में शक्यती यहाँ पर सांद्रमुद्री का, ध्वनी मुद्री का भी प्राप्त कर सकती है कीते हैं अब आता है मम धर्म यानी हमारे धर्म उसके बाड़े में लिखा वह यह हमारा धर्म क्या है या क्या होना चाहिए तो कहते हैं हम मानव है हम सब कौन है मानव है ठीक है मतलब यह सबसे बड़ा अगर कहा जाए तो सबसे बड़ा जो धर्म है वो हमारा मानव है और मानवता है मानवता हमारा सबसे बड़ा धर्म होना चाहिए भले ही हम अलग-अलग धर्मों को मानते हैं कोई हिंदू है कोई मुसलिम हो कोई सिख है को हमारा धर्म होना चाहिए हम मानव हैं दूसरे भी सब मानव हैं और हम सब समान हैं तो अगर यह धर्म मान लिया जाए तो यह सबसे बड़ा धर्म हो जाएगा जब समानता का आ जाएगा सब में भाव तो क्या हो जाएगा उस सबसे सर्वस्रेश्ट धर्म हो जाएगा तो कहें मानवता मेरा गुण और धर्म है मेरे अंदर जो मानवता है वो मेरा गुण भी है और वो ही मेरा सरवोच धर्म भी अगर धर्म की द्रिष्टी से देखा जाए तो ना ही कोई हिंदू है ना ही कोई मुस्लिम है ना कोई सिख है ना कोई इसाई है ये सब तो ईश्वर को प्राप्त करने के उनकी भक्ती के लिए अच्छी मार्ग पर चलने के लिए रास्ता बताने के लिए बताई गई है जीज़ें लेकिन धर्म की दृष्टी से अहम केवलम भारतिय एव असमी मैं केवल कौन हूँ भारतिय हूँ यही मेरा सरवच धर्म होना चाहिए भारत में रहते हैं हम जिस धेश में रहते हैं देखें संस्कृत जो भाषा है वो विश्व बंधुत्तो का पाट चिखाती है कहते हैं वसुध्याईव कुटुम्ब कम यानि अगर प्रथिवी को अपना परिवार मानने लगोगे तो आप से अच्छा व्यक्ति कोई हो नहीं सकता है और उस दिन से बड़ा दिन कोई नहीं होगा और उस से अच्छा धर्म कोई नहीं होगा जब सब के अंदर एक प्रेम का मानवता का धर्म आ जाए हर धर्म को छोड़कर अगर मानवता के धर्म पर चले तुम देख लीजेगा कि हमारा सरवोच धर्म हमारा वही हो जाएगा भारतिय धर्म जीवन व्यवहार है अगर कहें किसके भारतिय परमपरा के अनुसार कहें तो जीवन का जो व्यवहार है वो ही धर्म होता है विस्तरेन यदी कथेम अगर विस्तर से कहूं तो भारतिय परंपरा के अनुसार धर्म क्या है जीवन व्यवहार भवती जीवन व्यवहार है एवन इस प्रकार भवत्रत्वं, पित्रत्वं, सिख्षकत्वं, छात्रत्वं, सह्यूगित्वं, मित्रत्व च इती आद मह में अनेके धर्म है अनेक धर्म हैं, कौन-कौन से जैसे भात्रत्वं का, भाई का धर्म होता है, पिता धर्म होगा, सिख्षक धर्म होगा, छात्रत धर्म होगा, सह्यूगि का धर्म होगा, मित्र धर्म होगा, अनेके धर्म देखे जाएं तो इन धर्मों के अलावा जो हमारे धर्म होते हैं वो तो बहुत ही अधिक होते हैं धर्म क्या है जीवन व्यवहार है हम अपने जो हमारे पुत्र पुत्रियां होते हैं जो हमारे बच्चे होते हैं उनके साथ में हम पिता या माता का धर्म निभाते हैं भाई के साथ में हम बहन का भाई का धर्म निभाते हैं धर्म क्या है जीवन वेवहार है यानि एक दूसरे के साथ मिलकर प्रेम से रहना ये सबसे बड़ा धर्म होता है तो कहते हैं इस प्रकार भ्रात्रत्वम संतानों तभी भाई हो हम साथ में रहते हैं हम एक जगे रहते हैं एक ही परिवेश में रहते हैं हम एक ही देश में रहते हैं तो हम सब भी भाई है भाई बहन का भाव आ जाए जब पित्रत्वम शिक्षत्वम छत्रत्वम सहयोगित्वम कहते हैं मित्रत्व कहते हैं में है सबी धर्म के द्वारा tip हुं हां कि और CC हूं इक भारतिया हूं ऐत act इस तरह कि थाम यही इसमेदनकि हैं कि मैं कैसा हूं मैं महीं हर्ट और यहीं किसा होना चाहिए यह सभी धर्मों को अगर हटा दिया जाए इनके अलावा मैं एक भारतिय हूं और भारत से उन्यर्थम प्रयतितिश्य यानि यानि अगर भारत की उन्नती के लिए प्रयतिशील हो आप तो भारतियाम संस्कृटिम चा उन्नेश्यामी ये शमाम संकल्प तो क्याते हैं भारत की उन्नती में प्रयतिशील होने पर भारतियाम संस्कृटिम चा और भारतिय संस्कृटि को उन्नती की ओर ले जाना एशामाम संकल्प भारतिय संस्कृति को और भारत को उन्नती की ओर ले जाना एशामाम संकल्प ये मेरा संकल्प है और एशामा धर्मह ओर एशहมम संकल पहा यही मेरा संकल नह büyबा हमारा ये अनुच्छिद पूरा हो जाता है। अब हम आगे चलते हैं अगला अनुच्छिद हमारा है पुस्तक के उपर के पुस्तक के ऊपर आप को अप चिद्रिक ना है तो आप क्या कहेंगे पुस्तक तो हमारी क्या होती है परम मित्र होती है तो सबसे पहले तो हम लिख सकते हैं कि पुस्तकानी मानवस्य सरवानी कहते हैं सर्वत्तम मित्रानी परम मित्र है सर्वत्तम मित्र है तो हम कहेंगे पुस्तकानी मानवस्य यानि जो प पत्प्रदर्शक होता है मित्र क्या होता है जब हम मित्र से अपनी कोई बात करते हैं या कुछ कहते हैं तो मैं सही गलत की बहुत सारी चीज़ें बताता है कि नहीं ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए लेकिन अगर जीवन में कहा जात कि सर्वुत्तम मित्र कौन है तो हो है हमारी पुस्तकनि अब एक पुस्तक होती तो हम कहते हुप惑 लेकिन पुस्तक एक नहीं हो ती हैं हम जीवन में बचपन से लेके रहे यह बड़े तक किती सारी पुस्तके पढ़ते हैं तो हम कहें ब hopelessटककानि मानववस्य जीवनस्य मानव के अच्छा मानव के जीवन की लिखना है तो आप कहेंगे मानवस्य जीवन से यानि मानव के जीवन की सर्वोतम मित्र है ठीक है और जीवन नहीं लिखना है मानवस्य लिखना है तो वो भी लिख सकते हो कोई दिक्कत नहीं अचा कोपित मित्रम के रहे हैं अगर गुस्सा हुआ आप से कुपित हो गया है आप से चिड़ने लगा है अगर मित्र कोई आपका ऐसा है जो कभी क्या होता है भी लड़ाई जगड़े हो जाते हैं तो कोपित हो जाते हैं गुस्सा हो जाते हैं क्रोध करन कैयते हैं कपट कर सकता है परम लेकिन पुस्तकानी सदाइव ίह लेकिन पुस्तक हमेशा असलिए इस्प्रकार की मित हित कर हित को चाहने वाले मित्र को कदापी कभी भी न त्याज्यम नहीं त्यागना चाहिए ठीक है कहेंगे कुपितम मित्रम जो कुपितम मित्र होता है अस्मा भी सह हमारे साथ कपटम करतुम शकनोती कपट कर सकता है लेकिन लेकिन किस भी बनता है परम शब्द से परम का अर्थ एक होता है सरवुच और परम का अर्थ लेकिन भी होता है परम लेकिन पुस्तकानी सदाई वो पुस्तक हमेशा ही अस्मा कम कल्याना है हमारे कल्यान के लिए सज्जानी भवंती हमेशा ततपर रहती है अतह इसलिए अस्माभी एताद्रशम हितकरम मित्रम कदापी ना त्याज्यम इसलिए इस प्रकार के हमारे द्वारा इस प्रकार के एताद्रशम मित्रम हितकरम कदापी ना त्याज्यम प्रत्यक्षम अप्रत्यक्षम सर्व विधम ग्यान पुस्तके भ्या प्राप्तुम शक्यते प्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष जो चीज़ें हमें दिखती हैं और जो चीज़ें नहीं भी दिखती हैं सर्व विधम सर्व सभी प्रकार का ज्यान पुस्तक के द्वारा प्राप्तुम शक्यते आप प्राप्त कर सकते हो प्रत्यक्ष ज्यान हो अब प्रत्यक्ष ज्यान हो अब कहेंगे अप्रत्यक्ष ज्यान कैसा प्रत्यक्ष कैसा प्रत्यक्ष जैसे विज्यान की चीज़ें हम प्रत्यक्ष हो गया लेकिन अप्रत्यक्ष में कौन सा हो गया अप्रत्यक्ष हो गया जैसे ईश्वर इश्वर के बारे में हमने उन्हें देखा नहीं है वो हमारे सामने नहीं है लेकिन उनका ज्यान सभी विध्याओं का ज्यान हमें पुस्तक की द्वारा मिलता है अतेव कथितम अपी, कथितम अपी, अत एव, इसलिए ही कथितम अपी कहा भी गया है सरवस्य लोचनम शास्त्रम यस्य नास्त्य अंध्य एव सह कहते हैं सरवस्य लोचनम सास्त्रम सबके जो लोचन है लोचन यानी नयन सबकी जो आखें होती है सास्त्रम जिसके नास्ति अंध्य एवसह जिसके होने पर कोई भी अंधा नहीं होता है जैसे सूर्दास सूर्दास कहते थे शास्त्रग्य भी नहीं थे लेकिन इश्वर की भक्ती में लीन होकर जब उन्होंने इश्वर भक्ती में इतना रत हो गए वो जन्म से अंध्य थे लेकिन उन्होंने हर एक चीज का वर्णन कैसा किया है कि जैसे कि उन्होंने ये चीज़ें प्रत्यक्ष देखी हो देखी हो तो कहते हैं सर्वस्य लोचनम शास्त्रम शास्त्र सभी सारी आंख सर्वस्य लोचनम सब की आखे है सब विद्याओं की आखे कौन है इस प्रकार से अब आगे देखते हैं लिखा है पुस्तक मेल कानी अपी भवन्ती पुस्तक मेले भी लगाय जाते हैं होते हैं यत्र जहां पर वयम विभेद विशियानाम पुस्तकानी एकस्मिन इस्थाने प्राप्तुम सक्षमाह छमाह की जगए आप लिख देंगे सक्षमाह साको इसमें जोड लेजिए जहां पर हम क्या हो जाते हैं कि एक ही स्थान पर एकस्मिन स्थाने एक ही स्थान पर प्राप्त करने में सक्षम हो जाते हैं किन में? पुस्तक मेलों में ठीक है इस प्रकार से यहां तक अपना कौनसा हो जाता है यह पुस्तक का जो अपन अनुछेद बढ़ रहे थे इसको हमने करवा दिया आपका अच्छा यहां से यह जो हमारा अस्माभी से है अस्माभी सदैर स्वाध्याई परई है भवित अब्यम यह हमारे आगे वाले सदाईव स्वाध्याई स्वाध्याई परई स्वाध्याई परई भवित अब्यम यहां लिख देते हैं आपको ठीक है भवित अब्यम अब देखें यहां से अपन शुरू करते हैं पुस्तक का अपना हो चुका अब स्वाध्याई के लिए भी आपका यह टो टॉपिक दिया हुआ है पुस्तक में उसको पढ़ लेते हैं स्वाध्याई का मतला क्या होता है स्वैम से अध्यान करना दो प्रकार के अध्यान होते ही एक होता है स्वाध्याय करना यानि भी पुस्तकों का अध्यान करना अभ्य अपने पुस्तकों की बारे वें पड़ रहे थे और उनहीं को बारे में के आप स्वाध्याय यानि अपने आप से आपको कोई इसके लिए मार्ग दर्शित नहीं करेगा लेकिन फिर भी उसमें आप स्वेम सी पढ़ें ठीक है तो यहां पर लिखा हुआ है अस्मा भी ही सदैव स्वाध्याय परई भवितव्यम यानि हमें हमारे द्वारा हमेशा स्वाध्य स्वाध्याय की और जाना चाहिए या स्वाध्याय होना चाहिए स्वाध्याय परक होना चाहिए यानि स्वाध्याय करने वाला होना चाहिए यह जो आपकी पंक्ति यहां लिखी हुई है इसका अर्थ ही निकल रहा है कि अस्मा भी सदैव स्वाध्याय परई भवितव्यम यानि हमेशा हमें स्वाध्याय परक होना चाहिए ऐसा व्यक्ति होना चाहिए कि जो कभी कभी जब भी समय मिली तब स्वाध्याय करें किसी भी नूबल का किसी भी उपन्यास का किसी भी कहानी का कोई भी आपके यहां पर ग्रंथ हो उसका स्वाध्याय करना चाहिए नहीं कहते हैं विद्यालये पठितस्य पाठ tactics यदा ग्रह वयं पुनह अध्यापनम कुर्मह तद विशय चिंतनम कुर्मह अभ्यासंभा कुर्मह तत कर्म स्वाध्याय इतिकति आते विद्याले में तो देखें पढ़ाय जाते हैं आपको पाठ लेकिन जब उन पाठ को देखें विद्याले में आपको पढ़ाय जाएंगे आपको उसके बारे में अभ्यास करवा दिये जाएंगे समझा दिये जाएंगे लेके स्वाध्याय क्या होता है कि विद्यालय में आपको जो करवाया गया है पाथ उसको आप क्या करें उसके उपर आप चिंतन करें उसको सोचें उसको समझें कि ये जो पाथ हमने पढ़ा था इसका अर्थ क्या था इसका उपयोग क्या था तो विद्याले पठितस्य, विद्याले के पढ़े हुए पाठ का, जब हम घर में, वयम हम, पुनाह अध्यानम कुर्मा, हम फिर से अध्यन करती हैं, तद विशय चिंतनम कुर्मा और उस विशय पर चिंतन करती हैं, अभ्यास हम वाकुर्मा और अभ्यास करती हैं, तत कर्म, उस कर्म को, उस काम को स्वाध्याय करना चाहिए. चात्रों में मूल जो समस्या है, वो स्वाध्याय के आभाव की है. सबसे बड़ी समस्या क्या है? बच्चों की स्वाध्याय. हमेशा पता है, जब कमईसी क काव हमने 6-7 साल हमें हो चुकिकए, पढ़ाते, स्कूल में पढ़ाया लेकिन हम 班 बच्शों को एक बात पर चाहे कोई भी विशय पढ़ा रहे हों तब हम हमेशा एक बात पर बहुत जोर देते थी बच्शों को कि आप लोग किताब जरूर पढ़िए, पुस्तक को पढ़िए एक बार, हमने पढ़ा दिया है, आपको समझा दिया है, लेकिन एक जब हम स्वेम उसको लगन से पढ़ते हैं, वो जी चीज हमारे अंदर वो हम जो आत्म साथ करते हैं, उसकी बात ही अलग होती है, ये चीज हम हमेशा कहते हैं, कि आप प्रशनुक्तर के पीछे भागो ही नहीं, कि हमें प्रशनुक्तर होने या नहीं होने, कोई फर्क नहीं बढ़ता, लेकिन आप अगर पुस्तक पढ़ेंगे, देखिए आपके लिए कितनी चीज़ें सरल होती चली जाएंगे, जो बच्चे फिर आपका गायव हुगा, तो आपके आगे की पूरी लाइन खराब आपको आएगी नहीं, स्वाध्याय करोगे, पाठ को पढ़ोगे, तो जब आपने उस विशाय को पढ़ रखा है, उसको चिंतन करके आपने उसको चे से समझ लिया है, तब अगर आप उत्तर लिख रहे वो है स्वाध्याय का आभाव, ठीक है, केते हैं विद्यालय पंच शड होरा परियंतम अध्याप के भ्याह, विद्यालय में 5-6 घंटे तक अध्यापक की द्वारा विवेद विशियान, केते हैं विशया, विशयान, अव गत्य छात्रह ग्रहम प्रापनोती, तदाचा अन अन्य शिक्षक के भ्या, व्यक्तिगत रूप, रूपेन अपी पाठन से प्रबंदम पेतरव कुरता है, येते हैं विद्यालय में 5-6 घंटे तक विद्यालय पंच शड होरा परियंतम अध्याप के भ्याह, अध्यापको की द्वारा विवेद विशियान, अव गत्य, दूसरे सिक्षक के द्वारा जो व्यक्तिगत रूपेन अपी जो व्यक्तिगत रूप से भी पार्थन अस्य प्रबंदम पेतरव कुरता है, जो माता-पिता के द्वारा पाठन के लिए आपका प्रबंद कराया जाता है, पर उसकी बाद पढ़ते हैं, इस प्रकार छात्रे भ्यो अपी इदम प्रतियते यदवयम प्रातह कालत आरभ्य सायम यावत पाठमह एव अतह आधुना मनोरंजनाय अन्यत के मपिकरत अभ्यम, यह सही बात है, बच्चों हमेशा यही चीज, हम तो यह चीज अनुभाव करते हैं, बच्चों के लिए अनुभाव करते हैं, क् फिर इसके बाद ही फिर कहीं सिक्षक के यहाँ पर आए, तो बच्चों को जब हम पढ़ा रहे हैं, विद्याले में आप पढ़के आए हो, पढ़के आजाए, व्यक्ति गत रूप से भी बच्च कमजोर होता है, जो विद्याले में नहीं समझ पाता है, उसके लिए फिर व की बात नहीं है, नहीं है न, इससे अच्छा है कि जो आप ट्यूशन जा रहे हो, उतना आप मत करो टाइम, आप करो आप ट्यूशन की जगह है न, उस चीछ को आप पहले एक दो घंटे स्वहम से करने की कोशिश करो, नहीं आए, तो विद्याले के सिक्षक आप आपको जो डाउट लगे, आप लिखिए उसको और लिख के दूसरे दिन जाईए, फिर जो डाउट क्लियर होगा न, वो आपको कभी नहीं भूलोगे आप, है न, ऐसा डाउट जो हम स्वहम से क्लियर करते न, वो कभी भी नहीं बूला जाता है, तो यहीं यहाँ पे लिखा है कि स्व से शुरू हो जाते हैं, सायम, यावत, सायम तक उसी तरह से पठा महा एव, पढ़ना ही है, अधुना, इसलिए अब मनोरण जनाय, अन्यत के मपी करता है, मनोरण जिक के लिए अन्यत क्या करो, समय ही नहीं है, फिर कैसे स्वाध्याय करो, तो इसलिए इसलिए इस समय के अब हम चलते हैं आगे, मयूर पर देख लेते हैं, अपने अनुच्छेत को, लिखा है, मयूर हमारा रास्ट्रे पक्षी है, एशह मूलतह वन्य पक्षी है, यह कैसा है मूलतह वन का पक्षी है, बहुरंग, अच्छा आपको भी यह लग रहा होगा कि स्वाध्याय के मैं अ अब हम चार-पांच लाइने हैं, आगे भी अपने अभ्यासवान भाव में तो बहुत बड़े-बड़े परग्राफ लेकी हैं, एक बार अभी अमने जब अनुच्छेत के पूरे परग्राफ करवा दिये तो बच्चे कह रहते हैं, मैं चार-पांच लाइने आनी हैं तो आ मैयूरह असमाकम राश्ट्री पक्षी अस्ती, मैयूरह हमारा राश्ट्री पक्षी है, ये तो है इस पता, एशह मूलताह वन्य पक्षी अस्ती, यह कैसा है, मूलताह बन का पक्षी है, जंगलों में रहने वाला पक्षी है, बहुरंग मैयूरह अति सुन्दरह प्रतिभात वर्षाकाल और वर्षंतरितु जब आती है एशह सुन्दरम आकर्शकंच नृत्यम करूती यह सुन्दर और आकर्शक नृत्य करता है आकर्शकंच लिखना था यहाँ पेच्चा लगाना था इसी लिए यह अनुस्वार हमारा किसमे इसके अंदर आकर्शकम देखें आकर्शकम तो यह मां आगे आने वाले चा की वज़े से किस में बदल गया? हमारे न्यों में बदल गया आकर्शकन च नित्यम करोती सुन्दर और आकर्शक नित्य करता है ये तस्य नित्यम द्रिष्टवा इसके नित्य को देख कर केकार्वँच शृत्व और इसके वाणी को सुनकर जनाह मुदिता भवन्ती जनव मुदित हो जाते हैं जब ये अपना जब मयूर मयूर जैसी आवाज निकलती है जब ये बोलते हैं तो कहते हैं इसके नित्र को देखकर और केकारवंच और केकारवंच इसकी वानी को सुनकर भी जनाह मुदित भवन्ती भारत के जैसे म्यामार और श्री लंका का भी रास्ट्रिय पक्षी मयूरह अस्ति भारत की भाति भारत के जैसे म्यामार का और श्री लंका का भी श्री लंका अब बढ़िया की मात्रा है न इसलिए इसमें काकी की कार्थ लगाने के लिए याह लगा है फिर यहाँ पे च अपी लिखना था बाद में च अपी चापी बन गया अब जो पूरा बना हुआ है तो इसमें क्या बच्छों को कन्फियूज होगा कि हम इसको अलग-अलग क्या से तोड़ें लीजे हम आपको तोड़ के लिखवा देते हैं लेखा है श्री लंका च श्री लंका का का की के कार्थ बनाना था तो याह लगा दिया फिर चा और अपी लिख दिया और चा अपी को मिलाया तो मिल गया चापी और फिर जब श्री लंका याह से मिलाना था तो यह हो गया श्री लंका याह और यह जो विसर्ग है उच्चा के होने से किस में बदल गया शा में बदल गया तो ये बन गया स्री लंका याश चापी ठीक है स्री लंका का भी राश्ट्य पक्षी मयूर है भारत वत भारत की भाति ठीक है मियामार का, स्री लंका का भी राश्विपक्षी कौन है? देह लीजे, दो देश और इन जो, जिसका राश्विपक्षी मोर है, ध्यान कर लीजे कहते हैं, देवा नाम सेना पति है कार्ट के यसे वाहनम अपी मयूरह एवा अस्ति एव अस्ती से एव अस्ती मिलकर बनाये है मयूर वाहन किसका है? स्वामी कार्थी के जो शिव के पुत्र है और किसके बिना? ये जो मयूर है पेछी यानी पंक मयूर पंक के बिना तो श्री कृष्न का श्रिंगार अपूर्ण माना जाता है असमा भी मयूर प्रजाती रक्षनिया और हमें मयूर प्रजाती की रक्षा करने चाहिए कई बार क्या होता है इतनी सुन्दर पक्षी को उसके पंखों के लिए उसकी हत्या कर दी जाती है और पंक बेचने वाले होते हैं इन पक्षियों को मार देते हैं और उरके पंकों को बेच देते हैं तो भई अपने किवल थोड़े से स्वार्थ के लिए हमें इतनी सुन्दर जो प्रजाती है जो राश्ट्री पक्षी है उसको हमें उसकी रक्षा करने चाहिए ना कि उसको मार देना चाहिए तो इस प्रकार से ये हो गए अपने 10 अनुचेद अब 11 पे और आ गए हैं एक आतंकवाद वाला है इसको वर देखे लेते हैं कि आतंकवाद क्या होता है कैते हैं हिनसात्मक्रियाओं की द्वारा अपने वर्चस्व की इस्थापना के लिए भै उत्पादन करते हैं या फिर भै का वातावरन निर्माणम ही आतंकवाद उच्चेते अपने हिनसात्मक्रियाओं की द्वारा किसी को मार दिया किसी को कुछ कर दिया मतलब हिनसा पैदा करके हिनसा पैदा करके अपने वर्चस्व की इस्थापना करना ही आतंकवाद कहलाता है कि अतंक वाद क्या है करें हें हिंसात्मक्रिया भी हें हिंसायक्त क्रियाओं के द्वारा स्वकिये अपने वर्चस्व स्थापना के लिए कि हमारा बोल वाला हो Selbstतुक्त मानी 자या भय का उत्पादन करना या पिर कि वातवरन का निर्मानाम ये वह के वातावरन का निर्मान ही भयस्य वातावरन निर्मानम एव आतंकवादह उच्छते जिसको आतंकवाद कहा जाता है आगे लिखा है ये शह केना पी एकेन जनेन समुहेन वा भवितुम शक्यते ये किसी एक जन के द्वारा या समूह के द्वारा भवितुम शक्यते ये किसी एक की द्वारा भी हो सकता है और जन समूह के द्वारा भी हो सकता है आयम इस प्रकार के अस्वामाजिक कत्वई इस प्रकार के अस्वामाजिक समाजिक नहीं कहेंगे समाज में रहने वाल एक दूसरे से प्रेम भावना की बाते करने वाले लोगों को नहीं कहेंगे इनको असमाजिक कहेंगे आयम इस प्रकार की असमाजिक तत्वई असम्वैधानिक क्रियाभी ही स्वकिये इक्षा-पूरीतुम भिन इस तरेसू संचाल अन्मान भवती इस प्रकार की असामाजिक तत्वों की द्वारा क्या किया जाता है असम्वेधानिक सम्वेधान में भी भारती सम्वेधान में कितनी धरणनल पेक्षता की बात की हुई है हमारी भारत की सम्वेधान में कोई किसी की धर्म पर पावंदी नहीं लगाता है ये कैते हैं सबको हर चीज की स्वत्नानतरता है इसके बाद भी इसके प्रकार की जो और ऐसंवेधानिक к्रियां की द्वरा स्वकियह एक्षा असम्मेध्याने करके अपनी एक्षा की पूर्ती के लिए विभेन इस तरका संचालन किया जाता है ऐसी क्रियाओं का संचालन करते हैं कि गए कुछ नहीं है हमारे आर्मी की जवान जा रहे थे बस में जा रहे थे भूम लगा दिया, उनकी हत्या कर दि, 40 जवानों को मार दिया भही क्यों क्या मिला है इससे, यह दिखाना के नहीं हमारी बात भान उनों नहीं हम ऐसा करें इससे इसकी द्वारा सामाननी जीवन पर कितना संकट होता है यह सबी लोग जानते हैं लेकिन फिर भी इस चीज के लिए नहीं आगे आते हैं नहीं इसकुछ पर रोक लगा बाते हैं यह रोक व्यक्ति स्वयम लगा सकता है जो भी व्यक्ति इसी चीज़ें करते हैं वो स्वयम इस पर रोक लगा सकते हैं कोई नहीं इसको रोक सकता है उसके लिए हमें स्वयम कैसा होना पड़ेगा वही विश्व बंदुत्वम की जब बात आती है जब ऐसी भावना अंदर होती है तब ही जाके कहीं यह सारी चीज़ न संकट से घर जाता है है आतंक वाधीन आतंक वाध की द्वारा ग्रही समाजी देशी विदेशँ चा असुरक्षा या भाव भयन चा उत्पद्यति केते हैं आतंकवाद की द्वारा घर में समाज में देश में और विदेश में असुरक्षा का भाव और भय उत्पन हो जाता है जनसम यत्रकुत्रापी जनसमूह यत्रकुत्रापी कदापी किमापी भवितुम शक्यते और जन समत कहीं पर भी यहां पर कहीं पर भी कह सकते हैं भवी तुम शक्यते कहीं पर भी ये सारी चीजें कर सकते हैं तो भई ये सबी चीजें हमें नहीं करनी चाहिए ये आतंकवाद कोई बहुत अच्छी चीज नहीं है कितने हर धर्म अच्छी बातें बताता है और उसी का हमें पालन करना चाहिए यही एक तरह का एक भले ही आज हमने इतने सारे अनुचेद पड़ी अनुचेद तो हमने सीखे ही उनका अर्थ तो हमने बताया ही साथ में कितने सारी चीज़ें हमें समझ में आई हमने सब चीजों को देखा और बाद में हमने आतंकवाद को भी देखा कि आप खुद सूचिए कि जब आप धर्म निरपेक्षता शहिशुनता की बात कर रहे थे तब आपके मन में खुद ये अच्छा आनन्द आ रहा था लेकिन जब आपने आतंकवाद की बात सुनी तो नहीं उसकी और अग्रसर होना चाहिए है न हर एक संदेश है बच्चे हैं आप लोग बढ़ रहे हैं बड़े होंगे तो अपने मन में जब भी भावना लाएं तो सब को अपना भाई बंधुरू की तरह आप देखेंगे तो अपने आप ही देखिएगा समाज में सुधार अपने आप होने लागे का और यह सारी चीज़े नहीं होगे ठीक है इसी के साथ में अपने अनुच्छिद लेखन का यह वन शोट रिवीजन होता है पूरा अच्छा बस तरीका यही है कि अगर आप किसी चीज़ का अनुच्छिद लिख रहे हैं तो आप कोशिश कीजिए उसके बारे में पहले पांच वाके अपने मन से सोचिए उसके बारे में ठीक है और मन से सोचने के बाद उसको हिंदी में लिख लीजिए कहीं पर रफ रफ किसी जगह पर आप उसको लिख लीजिए फिर उसमें फिर जब हिंदी में आप उनके पांच वाके लिख लोगे त पर इसमें अपन बहुत सारे आनुवाद करतें हें अपने हैं सारे बहुत सारे सब चीजों को जोड़कर अपनाख़ने अजाएगा तो फिर छित्रवर्णन और अनुचित भी आपके लिए कैसे हो जाएंगे आसान हो जाएंगे यह सारे वीजियो आपको हमारी MagnetBrainz वेबसाइट पर आसान ही से मिल जाएंगे Google टप पर जाएंगे लिखेंगे MagnetBrainz.com इंटर करेंगे आपका वेबसाइट पेज ओपन हो गया यहाँ पर आपको देखेंगे टर्म 2 एक्जाम के लिए आपको चाहे 11 ओ, 12 ओ, 9 ओ, 10 ओ, सब के लिए सारे टीचर्स लगे हुए हैं कि टर्म 2 के एक्जाम आपके अच्छे से अच्छे हो तो आप जिस क्लास की हैं उस चीज को आप सिलेक्ट कीजिए वही पेज आपके सामने उपन हो जाएगा क्लास चेंद के टर्म 2 के एक्जाम का अलग कूर्स के अपना अपलग पीज बन चुका है जहां पर हर एक जैसे संस्कृत के हैं तो संस्कृत के सारे चैप्टर से यहां मिल जाएंगे और साथ साथ में अभी जो वन शोट रिवीजन में बना रहे हैं वो भी आपके सामने आ निशानी नहीं होगी तो पढ़ भी आसानी से लेंगे जल्ली तो पढ़ते रहें मैगनेट ब्रेंस के साथ में मिलते हैं नेक्स वीडियो में चित्र वर्णन को आपकी बार करवाएंगे और उसके बाद अपने रचना अनुवाद का भी वन शोट वीडियो बनाएंगे भल